हेलो एवरीवन, टिंडे की सब्ज़ी। हम टिंडे की सब्ज़ी की रेसिपी लाए हैं, जो हमने अलग ही तरीके से बनाई है, अलग ही मेथड से। बहुत ही स्वादिष्ट बनी है, बहुत ही अच्छी बनी है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये 250 ग्राम हमने टिंडे लिए हैं और टिंडे इस तरह से लेना है कि उनमें छोटे छोटे से बारीक रेशे होते हैं, वो टिंडे बहुत सॉफ्ट होते हैं अंदर से, उनमें बीज भी नहीं होते हैं और उनकी स्किन भी कड़ी नहीं होती है। इस तरह के टिंडे हमने लिए हैं और धो के रख लिए हैं इनको। अब ये हम छीलना शुरू करेंगे। जो इनकी स्किन है बहुत हल्की हल्की सी ऐसे छीलते जाएंगे, ज़्यादा नहीं छीलना है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट टिंडे हैं ये। और इस तरह से हम छीलते जा रहे हैं। और आप देखिए अंत तक ज़रूर हमारी रेसिपी जो हम बना रहे हैं टिंडे की सब्ज़ी की, कि हमने किस तरह से बनाई है ये। और ये ऊपर से थोड़ा जो हिस्सा है इसको काट दिया है और इसी तरह से हम सारे टिंडे छीलते जा रहे हैं। सब कुछ होता है। और ये हमने सारे छील लिए और इनको एक डोंगे में हम निकाल रहे हैं। धुले हुए हैं लेकिन छीलने के बाद दोबारा एक बार हम इनको थोड़े से पानी से धोएंगे। तो ये हम पानी डाल रहे हैं इनमें, टिंडे में। और पानी डाल लिया है और थोड़ा सा इनको हाथ से रगड़ के धो लिया है इस तरह से। और पानी को अलग कर देंगे। ये पानी अलग कर दिया है और इनको काटेंगे। जो हमने बताया ना आपको कि ये अलग ही मेथड से बनाए हैं, तो वो देखिए आप कि जो टिंडे लिए हैं इनके दो दो पीस करेंगे, केवल बीच में से इस तरह से काटेंगे। ये इस तरह से हम टिंडे सारे काटते आ रहे हैं। बहुत ही सॉफ्ट हैं, बिल्कुल अंदर एक भी बीज नहीं है, बड़ा ना कर रहे हैं, टाइट भी होते हैं ना जो पके हुए होते हैं, इसलिए हमने बहुत ही सॉफ्ट टिंडे लिए हैं और इस तरह से काटते जा रहे हैं। दो दो पीस करने हैं केवल। सारे टिंडे हमने काट लिए और कट के तैयार हो चुके हैं। अब हम बनाएंगे इनको पैन में। पैन को गर्म करने के लिए रख दिया है गैस पर और पैन गर्म होते ही इसमें हम सरसों का तेल डाल रहे हैं। तीन टेबल स्पून हमने सरसों का तेल डाला है। इतना लग जाएगा इसमें क्योंकि बिल्कुल बाद में पता ही नहीं पड़ेगा कि इतना ऑयल कहाँ चला गया है। इस तरह से बना रहे हैं। और तेल गर्म होते ही इसमें हम जो मसाले हैं वो डाल रहे हैं। ये देखिए पहले हम पूरे में फैला लिया है और देख लिया है तेल गर्म हो चुका है। और इसमें हम डालेंगे सबसे पहले जीरा डाल रहे हैं, एक चम्मच जीरा डाल दिया है। और राई, सरसों के दाने जो होते हैं वो डाल रहे हैं, आधी चम्मच हमने राई डाली है। राई से बहुत अच्छी लगती है सब्जी राई डालने से। और ये डाल रहे हैं हम हींग, एक पिंच हमने हींग डाल दी है। बहुत ही स्वादिष्ट और अच्छे टिंडे बनते हैं इस तरह से। आप हमारे चैनल Veggie India पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और ये मसाले बन चुके हैं तो जो टिंडे हमने काट के रखे हैं तो कटे ही हुई तरफ से हम इनको उल्टा इस तरह से रखते जा रहे हैं। और पूरे पैन में हमने इसको जमा दिए टिंडों को। और हम ये तेज पत्ता डालना भूल गए और दालचीनी डालना, आप जीरे और हींग वगैरह ये राई डालिए उसके बाद डालिए। और ये दालचीनी का एक पीस लिया है एक इंच करीब, और ये भी डाल दिया है।
और बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। दालचीनी तो सुगंध देती ही है। और ये नमक डाल रहे हैं आधा चम्मच, ऊपर से हमने ये नमक डाल दिया है। अब ढक के पकाएंगे दो मिनट तक केवल। और फ्लेम को हमने सिम पर ही रखा है। और दो मिनट हो चुके हैं। अभी Tindey जिस तरफ से हमने रखे थे उनको ऊपर ले आएंगे वो हिस्सा, और जो नहीं था नीचे उसको ऊपर वाले हिस्से को नीचे कर देंगे। इस तरह से हम सारे Tindey को पलटते जा रहे हैं। और ये Tindey हमने पलट लिए हैं। अब पलटने के बाद फिर से हम दो मिनट के लिए ढक देंगे Tindey, जिससे कि पीछे जो साइड अभी पलटी है वो भी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी, गल जाएगी। और अब ये दो मिनट हो चुके हैं, इसको भी हम खोल रहे हैं और अभी चला के देखेंगे। और जो भी मसाले डालेंगे, अभी जो मेथड है बनाने का वो आप पूरा देखिए। इस तरह से हम पलट रहे हैं, देख रहे हैं, बहुत ही स्वादिष्ट टिंडे की सब्ज़ी बन रही है। ये हरी मिर्ची एक बारीक कटी हुई डाल दी है और ये बहुत ही ज़्यादा बारीक कटा हुआ एक प्याज है, ये भी डाल दिया है। और प्याज को हम 10-20 सेकंड तक केवल इसमें चलाएंगे, बस ज़्यादा नहीं चलाना है। इस तरह से हम चलाते जा रहे हैं। आप ट्राई करिए इस तरह से जो हम टिंडे की सब्ज़ी बना रहे हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, अच्छी लगती है। और आप लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए, हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। ये इस तरह से हमने प्याज को चला लिया अच्छी तरह से। और ये टमाटर एक डाल रहे हैं बारीक कटा हुआ, ये भी है, और टमाटर को भी डाल दिया है। इसको भी हम मिला लेंगे अच्छी तरह से। बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है इस तरह से जो Tindey की बनाते हैं। और ये हम चलाते जा रहे हैं। अब बाकी जो रेगुलर मसाले होते हैं वो तो डलेंगे ही, और उनको डालना हम शुरू करते हैं, डालते हैं। ये हल्दी पाउडर लिया हमने, आधा चम्मच लिया है। अब धनिया पाउडर डाल रहे हैं। ये हमने एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है, ये डाल दिया है। और लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे इसी तरह से, लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच डाल दिया है। और तीखा खाना हो आप और ज़्यादा डाल सकते हैं। और ये सूखे मसाले जो हमने डाले हैं पिसे हुए, इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे। प्याज, टमाटर और Tindey में सब अच्छी तरह से इनको मिला लिया है। और पहले नमक हमने कम डाला था, लेकिन अभी और डाल रहे हैं नमक, आधा चम्मच करीब नमक और डाल रहे हैं। स्वाद अनुसार नमक डालिए, जितना आप जैसा खाते हैं। ये हमने आधा चम्मच नमक और डाल दिया है। और पानी डाल रहे हैं, एक गिलास यानी सौ ग्राम करीब पानी है, इसको डाल दिया है। और अच्छी तरह से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद अभी पके हुए तो हैं, थोड़े हाफ बॉयल पक चुके हैं Tindey. अब इनको तब भी हम ढक के पकाएंगे। छः सात मिनट के लिए हमने ढक दिया है और छः सात मिनट में खोल के देख रहे हैं छः सात मिनट बाद। और ये कितनी अच्छी सब्जी लग रही है, बहुत ही स्वादिष्ट। जो Tindey इस तरह से बनाते हैं आधे आधे पीस करके, बहुत अच्छे बनते हैं। ये हमने धनिया वो गरम मसाला पाउडर डाल दिया है और ये वन फोर्थ चम्मच डाला है। और ये हरा धनिया बारीक कटा हुआ और इस तरह से सुगंधित सब्जी बहुत ही अच्छी, धनिया से तो खुशबू आई जाती है सब्जी में। और ये चला रहे हैं धनिया गरम मसाला अच्छी तरह से। और सब्जी जो टिंडे की जो बनी है ना, ये बहुत अच्छी बनी है। जब इसको हम खाते हैं तो इसके जो दो दो पीस किए हैं बहुत अच्छे लगते हैं। ये हम परोस रहे हैं सब्जी को। आप लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स ज़रूर करिए और ट्राई ज़रूर करिए। इस तरह से जो हमने टिंडे बनाए बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। जो दो दो पीस करके और जो मसाला इस तरह से डाल के बनाते हैं बहुत अच्छे लगते हैं। और सब्जी को हम परोस रहे हैं रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ, सभी के साथ अच्छी लगती है, बहुत अच्छी लगती है सब्जी। और ये धनिया, हरे धनिया से हम गार्निश कर रहे हैं और ये हरे धनिया से गार्निश कर दिया, सुगंधित धनिया है ये। आप लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। धन्यवाद।